नमस्कार दोस्तों, मैं आज एक टैक्सी रिक्शा चलाने वाले ड्राइवर भाइयों के लिए एक Good News लेके आया हूँ। Good News ये है कि कि दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने ओला, उबर और rapido biketaxi पर बैन लगा दिया है और पाबंदी के खिलाफ जाने पर भारी जुर्माने की घोषणा की है। जी हाँ, तत्काल प्रभाव से दिल्ली में biketaxi सर्विस को प्रतिबंधित किए जाने से ओला, उबर, rapido के साथ ही इन हज़ारों लोगों को बड़ा झटका लगा है जो इन biketaxi सर्विस को अपने डेली ट्रैवलिंग के रूप में इस्तेमाल करते थे और पैसे बचाते थे। दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने कहा है कि मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के अनुसार ओला, उबर और rapido जैसे प्लेटफॉर्म पर एक लाख रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। दिल्ली परिवहन विभाग ने एक नोटिस के जरिए कहा है कि कमर्शियल ऑपरेशन में ओला, उबर और rapido प्राइवेट रजिस्ट्रेशन नंबर वाले टू व्हीलर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि मोटर व्हीकल एक्ट 1988 का उल्लंघन करता है। ऐसे में अगर निकट भविष्य में अगर किसी प्राइवेट बाइक का इस्तेमाल टैक्सी सर्विस के रूप में किया जाएगा तो पहली बार पाँच हज़ार जुर्माना और दूसरी या बाद में दस हज़ार रुपये जुर्माना लगाया जाएगा। इसके साथ ही ड्राइवर के ड्राइविंग लाइसेंस को कम से कम तीन साल के लिए सस्पेंड कर दिया जाएगा। दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने कड़े शब्दों में biketaxi सर्विस से जुड़े सभी एग्रीगेटर्स को चेतावनी दी है कि अगर उन्होंने अपने प्लेटफॉर्म यानी ऐप या वेबसाइट के जरिए बुकिंग ली तो मोटर व्हीकल एक्ट के अनुसार उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उनको आपको बता दें कि महाराष्ट्र में भी ओला, उबर, rapido biketaxi पर सर्विस की पाबंदी लगा दी गई है। आने वाले समय में इस पर कुछ बड़ा फैसला हो सकता है। इस पर हज़ारों लोगों की नज़र रहेगी क्योंकि biketaxi सर्विस से काफ़ी संख्या में लोग जुड़े हुए हैं। ऐसे में लाखों लोगों का रोजी रोटी पर निर्भर है। पर कहीं ना कहीं सरकार का ये फैसला सही माना जा रहा है क्योंकि ये जो बाइक टैक्सियाँ हैं, इसके सभी के सभी bike taxi private number use करते हैं और ये कमर्शियल काम के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है। वाइट प्लेट होता है वो सिर्फ पर्सनल यूज़ के लिए होता है, उसमें आप कहीं भी बुकिंग ले नहीं सकते, धंधे के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। पर ये rapido, ओला, उबर ये कंपनियाँ वाइट प्लेट बाइक वालों को भी उसमें ऐड करके उसके बुकिंग के लिए बुकिंग करवा कर उससे पैसे कमा रहे थे, जो कि सरासर गलत है। ये जो वाइट प्लेट वाले biketaxi होते हैं, इनकी ना तो परमिट होती है, ना इनके पास बैज होता है। तो ये एक तरह से देखा जाए तो पैसेंजर के लिए भी बहुत ख़तरनाक हो सकता है क्योंकि इनका कोई पुलिस वेरिफिकेशन नहीं होता, कोई इंक्वायरी नहीं होती। बस ओला, उबर, rapido इनको सिर्फ आईडी बना देता है, उनकी कोई इंक्वायरी नहीं करता, कोई बैकग्राउंड पूछा नहीं जाता कि इसके पीछे कोई केस है या जो भी है। तो उससे क्या होता है कि जो पैसेंजर इस पर बैठते हैं गाड़ी में, उनके लिए भी ख़तरा हो सकता है। काफ़ी रिक्शा टैक्सी यूनियन वालों का मांग था कि ये जो ओला, उबर, rapido की जो biketaxi चल रही है, इन पे पाबंदी लगाया जाए। तो इस सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से इन सभी यूनियन वालों को काफ़ी राहत के साथ मिली है और उन्होंने उसका स्वागत किया है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिए ताकि हमारे दूसरे ड्राइवर भाई को भी आइडिया लग जाए कि इस वक्त क्या समाचार है ओला उबर रेपिडो के बारे में। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते अगले वीडियो में।